यम आकाशवानी दिल्ली संस्कुर्त वार्तायाम प्रस्तुतेयम वार्ता विशयह रुग्वेदह एकह परिचयह वार्ताकारह डॉक्टर उंकार यश्वन सेलुकरह ओम जामेधान देवगनाहा पितरस्च उपासते तयामामध्यामेधयाग्ने मेधाविनंकुरू वयम सर्वे जानि महयत समस्त विश्वकल्यान भावनेया साक्षात आदि पुरुष ब्रह्मन सकाशात निश्वास रूपेन निर्गता इमे वेदाहा समस्त ज्ञान विद्ञान परंपरायाह उपजीव्य ग्रंथाह संती अतेव आदो वेदमै नित्या तथा वेदो किलो धर्ममोलं इत्या दिभिही विविधवचनेही वेदानाम सर्वध्यान मूलकत्वं सर्वेपिशास्त्रकाराह मुक्त गंठेन स्विकुरुवंती परंपरा यथावत पराप्ता किन्तु भगवान वेदव्यासह कालांतरे मंदमतीन मुनुष्यान विचिंत्या वेदविद्यायाम यथावत सहुरक्षयितुम् ब्रम्ह परंपरया प्राप्तम वेदं यद्य परक्रियाम आधारीकृत्या चतुर्धा विभज्या रिक्यजुस्साम अधरवाख्यांश चतुरो वेदान क्रमशह पैल वैशंपायन जैमिनी सुमन्तिभ्या उपदिष्टवंतह एवं परंपरया चत्वारो वेदाह जातह कालांतरे सहस्रशाखो वेदह जात हां। अनैन प्रकारेन भगवता वेदब्यासेन उबदिष्ठह पहिलर्षेह सकाशात समागत हा। ब्रह्मन संपरदायह रुगवेदह इधानीमपि प्रचलती। रुगवेधस्य अपरह संपरदायह आदित्य संपरदायह। अस्य आधित्य संप्रदाय अस्य प्रादुर भाव विशये वैदिक साहित्य एका आख्याई का प्रसिद्धा. आख्याई का अनुसारं भगवान वेदव्यासह ब्रह्म संप्रदाय तह प्राप्तम वेदं चतुर्दा विबज्य स्वपुत्रा दिभ्या प्रायच्चत. केनापी हेतुना याद्निवलक्यो परी कृद्धह वैशंपायनह मत अधीतं वेदं त्यज इति उक्तवंतह। तदा योगीश्वर याद्निवलक्यह स्वयोग सामर्थ्यात मूर्ताम यजुर्वेद विद्यां तत्याज। ततो वेद विवर्जितो याद्निवलक्यह इदानीम अहम मानुष्यम आचार्यम नौपैमी इति संकल्प्य सुद्रुढम तपह तप्तवा भगवन्तम आदित्यम संतोशिया तसमात पुनह रिक्यजुस्साम अथरवाख्यां चतरो वेदान प्राप्तवा स्वशिष्यभ्य प्रायच्चद एवं भगवता आदित्येन उपदिष्टाह इमे वेदाह आदित्यसंप्रदाय नामना प्रसिद्धाह एवं रुग्वेदस्य दोसंप्रदाय उस्तः एकह ब्रह्मसंप्रदाय अपरश्च आदित्यसंप्रदाय ते रुग्वेद नाम निरूपनम रिक् ते रिक्पदा भिधे याहा। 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 प्रकारद्वयग्रदम। एकस्मिन प्रकारे अश्टकाह, अध्यायाह, वर्गाह, मंत्राश्ट इते चतुर्धा विभागह दृष्षदे। अयम विभाग अश्ट क नाम्ना प्रसिधाह। अपरह विभाग मन्डल, अनुवाक, सूक्त, मन्त्रा आहायती चतुरधा विभागत Thai। अयम विभाग मन्डल नाम्ना विवर्हियते। अश्टक विभागे संपूर्ण अर्गुवेद सहिता अश्ट अश्टकेशु विभक्ता, प्रती अश्टके अश्ट अध्यायाह संति, एवं अश्ट अश्टकेशु मिलित्वा चतु शष्टाधिक अध्यायाह भवन्ति, प्रती अध्याये वर्गाना मिभागह विभिन्न संपूर्ण रग्वेदे चतर विउंशत्याधिक द्वी सहस्र वर्गाह तथा दश सहस्राधिकाह मंत्राह संति मंदलक्रमह विभागेस्मिन संपूर्ण रग्वेदह रशी एवं देवतानुसारं दश विभागेशु विभक्ताह सम्यक वेधार्थ ज्ञानाया शट्शास्त्रा नाम रचना रशिविह कृता तानी शास्त्रानी वेदपुरुषस्य शडंगानी संती अर्थात यथा अवयवाह शरिरस्य उपकारकाह भवंती तथाइव एतानी शडंगानी वेदार्थ ज्यानाय उपकारकानी भवंती तेशु शडंगेशु छंदह व्याकरणं ज्योतिशं निरुप्तं चैती शास्त्रानी प्रायह समेशां वेदानाम कृते समानानी संती किन्तु शिक्षा एवं कल्पशास्त्रं प्रति वेदानुसारं भिन्नानी संती रुग्वेदस्य शिक्षा गरंथा हा रुग्वेद प्राधिशा खेती नामना विवर्यदे यत्र रुग्वेदिय मंत्रानाम उच्चारन प्रकारह संहितानियमाह समासाधिनियमाह विहिताह संती कल्पशास्त्रं समस्त वैदिक करमनाह व्याख्यानम करोती वयं सर्वानि करमानी हस्ताभ्याम करुमाह तदैवा हस्तव कल्पोत पठ्यदे इति वचनबलात समस्त वेदोक्त मंत्रानाम करमनाम प्रतिपादनेन कल्पशास्त्रम पे वेधपुरुषस्य हस्तस्थानियं कल्पितं। इदं कल्पशास्त्रम श्रोतसूत्रम गृय सूत्रम शुल्बसूत्रम धर्मसूत्रम्चेती चतुर्धा विभक्तं। सर्वेपी कल्प विभागाह सूत्र बद्धाह संति रुग वेदस्य द्वे श्रोत सूत्रे स्तह एकम आश्वलायन श्रोत सूत्रम दितियम शांखायन श्रोत सूत्रम इति गुरिय सूत्रे आश्वलायन गुरिय सूत्रम सांख्यायन गुरिय सूत्रम कौश्वीत की गुरिय सूत्रम चेती त्रयह ग्रंथाह संती वेदस्य एकह भागह आरण्यक नामना प्रसिद्धा यद्यपी आरण्यक नामना प्रतक ग्रंथ रचना नास्ती किन्तु ब्रामनस्येव एकह भाग विशेशहस्ती यत्र वैदिक कर्मकांडस्य आध्याद्मक चिंतनम प्रदत्तमस्ती एत्रे आरन्यकम बोधायकारन्यकम चेती द्वे रुग्वेदी आरन्यकेस्त वसुतह रुग्वेदह भुव्यापकह विशेह तत्रापि यता शक्यम रुग्वेदस्य सरुपम प्रतिपाद्य इदानिम्योयं शुतवन्तह वार्ता यस्याह विशेह आसीत रुग्वेदह ए त्रईव संपाध्यते नमस्कारा